Hello and welcome back to our channel healthcare tutorials. आज बात कर रहे हैं fats के बारे में, जो कि एक मैक्रोन्यूट्रिएंट है। हमारी मैक्रोन्यूट्रिएंट की जो सीरीज चल रही है जिसमें हमने कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन्स जो है वो फिनिश किए हैं, तो आज बात करेंगे fats के बारे में। Fats के बारे में हम ये जानेंगे इसका इंट्रोडक्शन क्या होता है, क्या होता है fats, क्लासिफिकेशंस क्या होते हैं फैट के, कितनी कैलोरीज प्रोवाइड करते हैं, और साथ ही साथ लास्ट में जानेंगे कि डाइटरी सोर्सेज क्या क्या हैं। ये पार्ट वन वीडियो है, पार्ट टू इसके बाद आएगा। तो सबसे पहले जानते हैं fats होते क्या हैं। Fats क्या है? ये एक तरीके से ऐसे कंपाउंड्स हैं जो कि हमारे मैक्रो न्यूट्रिएंट में आते हैं, हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। फैटी एसिड्स और ग्लाइसरॉल से मिल करके ये बनते हैं। ग्लाइसरॉल से मिल करके कैसे बनते हैं? जो ग्लाइसरॉल है उससे कई सारे जो फैटी एसिड्स हैं वो अटैच रहते हैं। मेजरली एक ग्लिसरॉल से तीन फैटी एसिड्स जो हैं वो अटैच रहते हैं। ये तो हो गई इसकी थोड़ी केमिस्ट्री की बात। अगर न्यूट्रिएंट के बेसिस पे इसकी बात करेंगे तो जो फैट है इसको काफ़ी सारे लोग कई बार लिपिड से भी जानते हैं, ऑयल से भी जानते हैं और कंफ्यूज हो जाते हैं। आज मैं आपको बताता हूं कि इसमें अलग क्या होता है। देखिए, फैट जो होते हैं वो रूम टेम्परेचर पे सॉलिड भी हो सकते हैं, मतलब जम भी सकते हैं, और जो ऑयल्स होते हैं वो जमते नहीं हैं। तो ये इनका एक डिफरेंस है अगर आप देखेंगे तो। उसके बाद अगर आप देखेंगे फैट जो है उनको कई सारी कैटेगरी में क्लासीफाई भी किया गया है, लेकिन उससे पहले ये जानते हैं कि फैट कितना कैलोरीज देता है। नॉर्मली अगर आप ये जानेंगे तो फैट जो है सबसे ज़्यादा कैलोरी प्रोवाइड करने वाला फूड है, जो कि नाइन किलो कैलोरीज प्रोवाइड करता है पर ग्राम। इसके बाद ये सबसे ज़्यादा कैलोरी प्रोवाइड करता है और लोग इसको इंटेक भी काफ़ी करते हैं, लेकिन इसका आप देखेंगे टेस्ट अलग-अलग होता है। हर एक फैट जो है, ऑयल जो है अलग-अलग टेस्ट में होते हैं। तो ये क्या होता है कि जो fats हैं ये टेस्ट में वेरी इसलिए करते हैं क्योंकि इनमें जितने बॉन्ड्स प्रेजेंट होते हैं उसी हिसाब से इनका टेस्ट भी होता है। कई बार आप देखेंगे कुछ fats में सिंगल बॉन्ड ही प्रेजेंट है, कई बार आप देखेंगे डबल बॉन्ड भी प्रेजेंट है, वेरी करता है अलग-अलग। कई बार क्या होता है फैट जो होते हैं लॉन्ग चेन होते हैं, फैटी एसिड्स की लंबी चेन होती है, और कई बार आप देखेंगे फैटी एसिड्स की छोटी-छोटी चेन होती है और उन्हीं से fats डिफाइन किए जाते हैं। तो ये हो गया आपका फैट का इंट्रोडक्शन। अब बात करते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक है जो है फैट का। classification of fat की बात करने से पहले एक नोट आपको जरूर देना चाहूंगा। नोट में क्या है कि ये जो fats होते हैं या लिपिड्स होते हैं, ये इनकी एक क्लासिफिकेशन के पहले एक चीज़ आती है कि इनकी सॉल्युबिलिटी कैसी रहती है। तो इसके लिए बताया गया है जो आपके लिपिड्स होते हैं वो ज़्यादातर ऑर्गेनिक कंपाउंड जो होते हैं उनमें सॉल्युबल होते हैं, और मोस्टली जो लिपिड्स या fats होते हैं वाटर में इनसॉल्युबल होते हैं। तो ये एक स्पेशल इनकी क्वालिटी होती है। इनकी स्पेशल क्वालिटी की बात, क्लासिफिकेशन की बात करते हैं तो मेरे साइड में एक आपको डायग्राम बना हुआ दिख रहा है जिसमें मैंने बताया हुआ आपको fats जो है मेजरली थ्री कैटेगरीज में डिवाइड किए जाते हैं। कौन कौन सी है थ्री कैटेगरीज? इसमें जो पहला आ जाता है वो आ जाता है आपका सिंपल, दूसरा आ जाता है कॉम्पाउंड और तीसरा आ जाता है डेराइव्ड। इसमें फर्स्ट आ जाता है जो आपका सिंपल। सिंपल क्या है? सिंपल मतलब कि ये ग्लाइसरॉल से मिलकर के बने हुए होता है। ग्लाइसरॉल जो होता है, अभी जैसा मैंने आपको पहले ही बताया, ग्लाइसरॉल से जो फैटी एसिड्स अटैच होते हैं, एक ग्लाइसरॉल से तीन फैटी एसिड्स अटैच होते हैं यहाँ पर, तब जाकर के सिंपल जो लिपिड्स हैं वो बनते हैं। अभी जो ये simple lipids होते हैं इनमें एक चीज़ और बताई गई है कि अगर मान लीजिए एक फैटी एसिड्स अटैच है यहाँ पर तो उसको मोनोग्लिसराइड बोला जाता है, अगर दो या दो से ज़्यादा अटैच है तो उसको डाइग्लिसराइड बोला जाता है। और इनकी एक और स्पेशल क्वालिटी है कि 98% जो fats होते हैं हमारे फूड में वो लगभग लगभग simple lipids ही होते हैं, या हमारी बॉडी में भी जितने fats होते हैं उनमें से मोस्ट प्रोबेबली जो fats होते हैं वो सिंपल fats की कैटेगरी में ही रखे जाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है compound lipids. compound lipids क्या है? ये एक इस तरीके का लिपिड्स है जो कि ईस्टर से मिलकर बना होता है, ईस्टर फॉर्म में होते हैं, मतलब कि इस पे जो फैटी एसिड्स होता है उससे कई सारे अदर अदर कंपाउंड्स भी अटैच होते हैं, जैसे कि अल्कोहल हो गया फॉर एग्जांपल, कोई प्रोटीन हो गया फॉर एग्जांपल। तो मतलब यहाँ पर क्या बताया, कंपाउंड लिपिड मतलब ऐसे लिपिड्स जिनके साथ फैटी एसिड्स के अलावा अदर कंपाउंड्स भी अटैच होते हैं, तो उनको बोला गया है कंपाउंड लिपिड। ये जो compound lipids है इसके भी तीन क्लासिफिकेशंस दिए गए हैं, एक है फोस्फोलिपिड, एक है ग्लाइकोलिपिड और एक है लिपोप्रोटीन। तीनों के बारे में यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहले आपको बताने जा रहा हूं मैं फोस्फोलिपिड के बारे में। फोस्फोलिपिड में क्या है, एक फैटी एसिड जब फॉस्फोरिक एसिड से रिप्लेस कर दिया जाता है तो वो बन जाता है फोस्फोलिपिड। ये क्या, ये ऐसे fats होते हैं, ये ज़्यादातर प्लांट सेल, एनिमल सेल में पाए जाते हैं और इसके जो फंक्शंस हैं वो आपको other other various various functions देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है आपका ग्लाइकोलिपिड। ग्लाइकोलिपिड में क्या आता है, जब कॉम्बिनेशन में फैटी एसिड्स के कॉम्बिनेशन में जब कोई कार्बोहाइड्रेट अटैच होता हो जाता है ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड के थ्रू, तो ये आ जाता है आपका ग्लाइकोलिपिड। ये इसका एक मेन एसेंशियल फंक्शन होता है ब्लड क्लॉटिंग में। उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है लिपोप्रोटीन। लिपोप्रोटीन क्या होता है, ये एक ऐसा प्रोटीन सॉरी एक ऐसा फैटी एसिड्स होता है जब प्रोटीन एक ऐड हो जाए किसी भी कंपाउंड लिपिड में तो वो हो जाता है लिपोप्रोटीन्स। ये दो कैटेगरी के आ जाते हैं, आपने कभी नाम भी इनके साइज सुने हो, एक होता है एलडीएल और एक होता है HDL, high density lipoproteins, low density lipoproteins. तो ये आ जाते हैं आपके compound lipids. अब जो लास्ट क्लासिफिकेशन आ जाती है fats की वो जाती है डेराइव लिपिड। डेराइव लिपिड क्या होता है, ये एक ऐसे लिपिड्स होते हैं जो कि दोनों जो लिपिड थे सिंपल और कंपाउंड दोनों के मिक्सचर से बनते हैं, उनको बोला जाता है डेराइव लिपिड्स। अभी ये जो डेराइव लिपिड्स हैं इनमें एक खासियत होती है कि हाइड्रोलिसिस से ये फॉर्म होते हैं। जब हाइड्रोलिसिस का प्रोसेस होता है तब ये फॉर्म होते हैं इन्हीं दोनों से, सिंपल और कंपाउंड से। इनमें भी दो क्लासिफिकेशंस आपके दिए गए हैं, एक है स्टेरॉल, एक है फैटी एसिड्स। स्टेरॉल्स क्या होते हैं, स्टेरॉल्स भी एक तरीके के फैटी एसिड्स ही होते हैं, ये भी फैटी एसिड से मिलकर के बने होते हैं, साथ ही साथ ग्लिसरॉल से मिलकर के बने होते हैं, लेकिन एक चेंज है, इनमें बेंजीन रिंग पाई जाती है, इसलिए ये थोड़े उनसे अलग होते हैं। किनसे, सिंपल से और कंपाउंड से, या फिर आप कह लीजिए डेराइव, सॉरी डेराइव तो ये है ही। तो इसमें आपको क्या बताया गया है, कि इसका एक बेहतर एग्जांपल आ जाता है कोलेस्ट्रॉल। कोलेस्ट्रॉल जो है, जो आप देखते हैं ब्रेन में या फिर ब्लड वेसल्स में डिपॉजिट हो जाता है, एक तरीके का फैट ही होता है ये। जब जाकर के डिपॉजिट हो जाता है तो वेरियस अदर अदर डिसीजेज होती है, जैसे कि एथेरोस्क्लेरोसिस वगैरह। तो ये जो कोलेस्ट्रॉल है ये स्टेरॉल्स का एक एग्जाम्पल यहाँ पर बन जाता है। उसके बाद नेक्स्ट, अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं फैटी एसिड्स के बारे में। तो फैटी एसिड्स भी फैट के ही कंपोनेंट होते हैं। इसमें आपको बताया गया ये मिल करके किससे बने हुए होते हैं, मिलते हैं ये कार्बोक्सिल से, एक कार्बोक्सिल ग्रुप होता है इसमें, और एक मिथाइल ग्रुप होता है इसमें, और बीच में जो है कार्बन और हाइड्रोजन एटम की चेन्स आपको देखने को मिलती हैं। तो कुछ इस तरीके से केमिकली ये डिजाइंड होता है। उसके बाद इस, ये भी दो तरीके के क्लासिफिकेशंस में डिवाइड हो जाता है, एक है सैचुरेटेड फैटी एसिड्स और एक है अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स। तो जो सैचुरेटेड फैटी फैटी एसिड्स होते हैं इनमें डबल बॉन्ड का प्रेजेंस आपको देखने को नहीं मिलता है, और जो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स होते हैं इनमें डबल बॉन्ड आपको देखने को मिलता है। लास्ट में बात कर लेते हैं और जो आपके अदर फैट के जो क्लासिफिकेशन है, अदर classifications ऑफ फैट, तो इसमें दो क्लासिफिकेशन आ जाते हैं, इसेंशियल और नॉन इसेंशियल। ये आपको हर जगह देखने को मिल जाते हैं, चाहे कार्बोहाइड्रेट देख लीजिए, चाहे आप प्रोटीन्स देख लीजिए, चाहे आप फैट देख लीजिए। तो इनका मतलब आप जानते ही होंगे, इसेंशियल मतलब कि हमारी बॉडी के लिए ज़रूर ज़रूरी होते हैं और बॉडी खुद से प्रोड्यूस नहीं करती है इनको, इनको हमको डाइट से लेना पड़ता है, तो हमारी फैट की नीड जो है वो कंप्लीट होती है। तो इसमें जो आपका एक एग्जांपल आ जाता है लेनोलिक एसिड, ठीक है, ये एक ऐसा फैटी एसिड्स है जो कि आपको डाइट से लेना पड़ता है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है आपकी बॉडी के लिए, और ये जो है इसेंशियल में आ जाता है। नॉन इसेंशियल जो फैटी एसिड्स होते हैं ये ऐसे फैटी एसिड्स होते हैं जो कि आपकी बॉडी खुद से प्रोड्यूस कर लेती है और इनकी ज़्यादा ज़रूरत आपको होती नहीं है, जैसे कि ऑयलिक एसिड, ठीक है, ये एक ऐसा टाइप का फैटी एसिड्स है जो कि आपकी बॉडी जो है खुद से प्रोड्यूस कर लेती है, आपको डाइट में लेने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर जो क्लासिफिकेशन है जो fats का वो एंड होता है। अब मैं स्टार्ट करता हूँ दूसरा टॉपिक जो कि है caloric value of fats. यहाँ पर caloric value of fats मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो fats हैं वो 9 kilo calories of energy provide करते हैं पर ग्राम, ठीक है, सबसे ज़्यादा कैलोरीज ये प्रोवाइड करते हैं यहाँ पर। तो एक चीज़ है, सबसे ज़्यादा कैलोरी प्रोवाइड करते हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि ओबेसिटी का सबसे ज़्यादा कॉज यही है और इनको डाइट में हम ना लें। हालांकि ये डाइट में कम लिए जाते हैं, तो इनका कम लेने का रीज़न यही रहता है क्योंकि ये कैलोरीज बहुत ज़्यादा प्रोवाइड करते हैं। बेसिकली जो ह्यूमन डाइट है, जो नॉर्मली जो लोग डाइट लेते हैं उसमें सबसे ज़्यादा fats आपको देखने को मिलते हैं। काफ़ी सारी डाइट्स में ज़्यादातर जो जंक फूड है उनमें काफ़ी सारा आपको फैट देखने को मिलता है, लेकिन कुछ हेल्दी fats के भी सोर्सेज होते हैं जिनको कि आप कंज्यूम करते हैं तो हेल्दी कैलोरीज आपको मिलती हैं और बॉडी फैट नहीं होती है और बहुत सारे अदर अदर फंक्शंस को परफॉर्म कर पाती है। क्योंकि लास्ट में बात कर लेते हैं हमारे लास्ट टॉपिक के बारे में जो कि है डाइटरी सोर्सेज। मतलब डाइटरी सोर्सेज मतलब फैट हमको कहाँ से मिलता है, कौन से फूड में बेसिकली हमको फैट देखने को मिलता है। तो जो डाइटरी सोर्सेज है उसको मैं दो कैटेगरी में यहाँ पर डिवाइड करना चाहूँगा। एक हो जाता है dietary sources from the saturated fatty acids या saturated fat, और दूसरा आ जाता है dietary sources from the unsaturated fat. तो सबसे पहले क्लियर करते हैं from saturated fat. Saturated fat ज़्यादातर हमको एनिमल सोर्सेज से देखने को मिलता है, जैसे मीट हो गया, पोल्ट्री हो गया या फिर डेयरी सोर्सेज हो गए, इनसे ज़्यादातर हमको ये देखने को मिलता है। आ, मीट में ज़्यादातर जो पोर्क हो गया या फिर बीफ हो गया, इनमें ज़्यादातर देखने को मिलता है। चिकन मीट में ये कम देखने को मिलता है, मतलब वाइट मीट जो होता है उसमें कम देखने को मिलता है, रेड मीट में ज़्यादा देखने को मिलता है। दूसरा जो डेयरी सोर्सेज हो गए जिसमें मीट सॉरी बटर हो गया, चीज़ हो गया आ, या अदर क्रीम्स हो गए, इन सोर्सेज में ज़्यादातर देखने को मिलता है। उसके बाद पोल्ट्री में भी जो येलो एग होता है या एग योल्क होता है उसमें ज़्यादातर आपको ये देखने को मिलता है। ये जो फैट है ये थोड़ा सा ज़्यादा हानिकारक हो जाता है अगर इसको हम लिमिट से ज़्यादा लेते हैं। कितना लिमिट से ज़्यादा? अगर कोई पर्सन टू थाउजेंड कैलोरीज को कंज्यूम करता है तो उनमें से अगर वो 16 से 22 या 24 ग्राम से ज़्यादा saturated fat लेता है तो उसकी बॉडी के लिए यह हार्मफुल भी हो सकते हैं, उसको नुकसान भी पहुंचा सकते हैं। तो इसको लिमिट में लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर लिमिट में नहीं लेते हैं तो कार्डियक प्रॉब्लम्स हो सकती हैं due to the cholesterol formation, या फिर कैंसर जैसी बड़ी प्रॉब्लम्स भी यहाँ पर हो सकती हैं। तो इसलिए इसको लिमिट में लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। फैटी एसिड्स के उनमें आ, अच्छा एक अनसैचुरेटेड जो फैटी एसिड्स होते हैं इनको गुड फैट सोर्स भी माना जाता है या गुड Fats भी इनको बोला जाता है। गुड फैट इसलिए बोला जाता है अगर आपकी बॉडी में जो सैचुरेटेड Fats हैं वो बढ़ते हैं तो अनसैचुरेटेड आप अगर ज़्यादा कंज्यूम करते हैं तो वो उनको जाकर के सप्रेस करते हैं और कोलेस्ट्रॉल फॉर्मेशन को रोकते हैं, कोलेस्ट्रॉल को ज़्यादा फॉर्म नहीं होने देते हैं, इसलिए इनको बोला गया है गुड Fats. गुड Fats या सैचुरेट unsaturated fats जो है वो ज़्यादातर आपको नट्स में देखने को मिलते हैं। नट्स में जैसे आलमंड्स में ये देखने को मिलते हैं, कैश्यू में देखने को मिलते हैं, वॉलनट्स में देखने को मिलते हैं, अवाकाडो में भी ये देखने को मिलते हैं और कुछ वेजिटेबल ऑयल्स हैं उनमें देखने को मिलते हैं, पी में देखने को मिलते हैं या पीनट जो होता है उसमें देखने को मिलते हैं, पीनट बटर में देखने को मिलते हैं। तो ये बहुत सारे सोर्सेज हैं जिनके अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स। तो ये जो सोर्सेज हैं इनका भी टॉपिक यहाँ पर खत्म हो गया। अब नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें हम बात करेंगे फंक्शंस के बारे में, मालन्यूट्रिशन के बारे में। तो यहाँ पर इस वीडियो को एंड करता हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching the video.